सो गाइस, अगर आप लोग के स्मार्टफोन में भी अगर आप लोग अपने कॉल को होल्ड करना चाहते हैं बट कॉल होल्ड नहीं आ रहा है, आ, कुछ कांट होल्ड कॉल्स का एरर आ रहा है, आप लोग को एरर मैसेज आ रहा है, तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। तो देखिए, सबसे पहले तो आप लोग एक छोटा सा सॉल्यूशन यूज़ कर सकते हैं। आप लोग अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर सकते हैं, हो सकता है यह तरीके से आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाए। अगर यह तरीका काम ना करे तो हो सकता है कि आप लोग के फ़ोन के सॉफ्टवेयर में कोई बग हो, उसकी वजह से दिक्कत आ रही होगी। तो आप लोग को अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना पड़ेगा। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आप लोग को जाना होगा अपने फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट पे, और अगर कोई अपडेट अवेलेबल होगा आप लोग के फ़ोन में तो सिंपल आप लोग को अपने फ़ोन को अपडेट कर लेना है। ठीक है, अपडेट करने से भी प्रॉब्लम को फिक्स किया जा सकता है। इसके अलावा ये सॉल्यूशंस भी अगर काम ना आए तो आप लोग को अपने फ़ोन में ऐप्स सेटिंग्स पे जाना होगा। जितनी भी आप लोग की एप्लीकेशंस रहेगी ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे हमें जो है फ़ोन एप्लीकेशन को ढूंढ लेना होगा। तो हम यहाँ पे जो है फ़ोन एप्लीकेशन को ढूंढ लेते हैं। ये आ चुका है फ़ोन, इस पर हम क्लिक करेंगे, देन इसके स्टोरेज पे क्लिक करते हैं और आप लोग को सिंपली इसका डाटा को क्लीन कर देना होगा। डाटा क्लीन करने में क्या होगा, अगर किसी गलत एक्टिविटी की वजह से आप लोगों को होल्ड करने में प्रॉब्लम आ रही होगी तो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो सिंपल आप लोगों को ये मेथड्स को यूज़ करना है, डेफिनेटली आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.